Hello everyone, welcome back to Genius Approach. मैं हूं सुप्रिया। आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। सो, जैसे कि मैंने आपको बता रखा था ऑलरेडी, मैंने chapter नंबर थ्री तक आपको बता चुका है ऑलरेडी। आपको मैथ्स का क्लास सेकंड का chapter नंबर थ्री तक आपको NCERT की समरी विद आपको demo दोनों का दोनों प्रोवाइड हो जाएगा बहुत अच्छे से। ओके, हो चुका है ऑलरेडी। तो अब हम बात करने वाले हैं chapter नंबर फोर की। उसके पहले मैं आपको बता दूं, काफी लोगों की डिमांड है अलग अलग टॉपिक्स को लेके, जैसे कि division, place values, HCF, LCM, है ना। तो जितने भी आपने मोस्टली टॉपिक्स की डिमांड की है, ये सारे के सारे टॉपिक्स जो है ना, ये मोस्टली आपके क्लास थर्ड में आते हैं, है ना। और क्योंकि आते हैं क्लास थर्ड में, तो इसीलिए आप भी मेरी बात आई होप समझ रहे होंगे कि मैथ्स को कंटिन्यू तो, तो करना चाहती हूँ, इसलिए मैंने मल्टीप्लिकेशन और आपका आ, जो वो था टेबल्स, हाँ टेबल्स मैंने दोनों की वीडियो डाल दी है। मैं धीमे धीमे आपका वो भी कंटिन्यू कर रही हूँ। मैंने आप, आप आ, के एक एक टॉपिक्स को नोट कर लिया है, तो सो जस्ट डोंट वरी। आप में से जितने लोगों में ने भी अपनी अपनी डिमांड रखी थी कि मैम ये टॉपिक करा दीजिए, मैं आपका बात समझ रही हूँ, मैं सारे के सारे टॉपिक्स कराऊंगी, ठीक है। थोड़ा सा ना क्लास सेकंड में जिक्र नहीं है, आ, आप में से काफी लोगों ने वॉल्यूम की बात की थी, तो ये क्लास सेकंड में है। एक chapter है जग्स एंड मग्स को लेके, तो उसमें है, ठीक है। तो हम धीमे धीमे उसकी भी, भी बातें करेंगे, बस आप लोग कंटिन्यूटी बनाए रखिएगा और हर एक चीजों को देखिएगा ताकि आप लोग रैंडम टॉपिक्स को देख सको। और जो पूछे जा रहे हैं मोस्टली, जैसे कि multiplication, division, perimeter, area, volume, ये तो आपको पढ़ के ही जाने हैं, है ना। और ये सब आपका फर्स्ट सेकंड में बिल्कुल जिक्र नहीं है, इन सब की बातें मोस्टली की गई है क्लास थर्ड में। थोड़ा सा वॉल्यूम का जिक्र है जग्स एंड मग्स का यहाँ पे क्लास सेकंड में, बट बेसिकली सारे टॉपिक आपके क्लास थर्ड में जाएंगे, तो मैं आपको उसी के हिसाब से बताऊंगी, ठीक है, एक एक चीजें। तो आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइएगा, आप लोगों को अच्छे से हर चीज मिलेगी, ओके। यहाँ पे लेकिन एक एक टॉपिक आपको अच्छे से प्रोवाइड कराया जाएगा, ओके। सो आइए स्टार्ट करते हैं। ये क्या है? ये है आपका काउंटिंग इन टेन chapter. इसमें क्या, इसमें क्या कह रहे हैं? इसमें आपको बेसिकली बच्चे को ये सिखाना है कि वो काउंटिंग कैसे करे टेंस के सहारे। मतलब जैसे मान लीजिए आपने उसे सिखाया कि जब भी आपको कोई चीज गिनना हो तो आप उसको टेन टेन का बंडल देखो, तब आपको इजीली काउंट कर पाओगे, क्योंकि अभी बच्चा बड़े बड़े नंबर्स को इतना इजीली काउंट नहीं कर पाएगा। जैसे कि आपको याद होगा क्लास फर्स्ट में हमने मैचस्टिक का टेन टेन बंडल्स बना के मैंने आपको बताया था ना, अभी भी बच्चा क्लास सेकंड में ही हो गया, बहुत बड़ा नहीं हो गया है, तो उसी चीज का कंसेप्ट लेके आप उसको यहाँ पे बता रहे हैं, ठीक है। सो आई होप आपको चीजें समझ में आ रही होंगी कैसे करना है। अभी मैं आपको यहाँ पे थोड़ी सी स्टोरी बताती हूँ शॉर्ट में, तो आप समझ जाएंगे। यहाँ पे देखिए एक स्टोरी है chickens and the clever fox की। इस स्टोरी में क्या बताया गया कि एक टिकलू फार्मर है, उसके पास कुछ चिकन्स है। अब क्या हुआ, उसके फार्म में, में कुछ चिकन्स है, तो एक जो क्लेवर फॉक्स है, बहुत ही चालाक सा फॉक्स है, वो क्या करता था, वो उसके यहाँ पे जो, अ, जो ये चिकन्स थे उन्हें खा लेता था। अब आइए देखते हैं कैसे। उसने क्या किया, उसने एक दिन देखा कि सारे के सारे चिकन्स खेल रहे थे, तो उसने क्या किया, उसने एक एक करके उसको चोरी करना शुरू किया और खाना शुरू किया। अब क्या हुआ, ये जो टिकलू थी, मतलब ये जो थे लाइक टिकलू फार्मर, ये जो थी, इनको क्या हुआ, इनको शक तो हुआ, तो इन, इनको इस बात का पता चला। इन्होंने ने जब आके फॉक्स से पूछा ये बात कि क्या तुमने मेरे चिकन्स खाए, तो इसने बहुत ही शैतानी से बोल दिया, बहुत ही अच्छे से बन के कि नो मैंने नहीं खाए, मुझे नहीं पता हाँ इसके बारे में। उन्होंने, उन्होंने बहुत चालाकी दिखा दी।
फिर आगे आते हैं, फिर क्या हुआ, चिकलू ने क्या थॉट किया, ये ये चीज अब इंपॉर्टेंट है जो कि आप बच्चे को यहाँ से स्टोरी बता सकते हो कि चिकलू ने थॉट क्या किया कि अब वो ना अपने चिकन को मॉर्निंग इवनिंग दोनों टाइम काउंट करेंगे, और क्योंकि आप जानते हो जो चिकन्स होते हैं छोटे छोटे से होते हैं चूजे, तो ये भागते रहते हैं, तो उसने ये डिसाइड किया कि मैं एक एक बॉक्स में क्या करूँगी, टेन टेन चिकन्स को, को रख दूँगी इन वन बास्केट। इससे क्या होगा, काउंटिंग गड़बड़ नहीं होगी, और फिर मैं उसे काउंट करूँगी तो काउंटिंग इजी है ना। अब अगर एक एक को काउंट करेगी तो बहुत मुश्किल है। बस अब आपने यहीं से बच्चे को सिखा दिया कि कितना इजी है टेन टेन के बंडल्स में काउंट करना। तो क्या हुआ, फिर इसने बोला कि अगर मुझे एक भी मिसिंग दिखा तब मैं फॉक्स को अच्छे से स्लैप लगाऊँगी, है ना। ये यहाँ पे स्टोरी थी। अब आइए देखते हैं आगे क्या हुआ। आगे ये हुआ, जब उसने मॉर्निंग में काउंट किया तो उसे क्या मिला, देखिए मॉर्निंग में काउंट करने, देखिए देखिए टेन टेन बंडल्स में रखे हो ना बहुत अच्छे से, तो ये आप बच्चों को बता सकते हो। और देखिए दो यहाँ पे, देखिए दो यहाँ पे लूज है और देखिए दो यहाँ पे अलग से हैं। तो अब आप बच्चों को क्या बताएँगे कि how many baskets of ten chickens are there. पहले बात हो रही है कि कितने बास्केट है टेन टेन चिकन्स वाले, तो याद रखिएगा आउटर वाले की बात नहीं हो रही, तो आपने बच्चों को बता दिया कि यहाँ पे फाइव बास्केट है। फिर क्या बताया आपने कि कितने चिकन्स हो गए पूरे, फाइव का मतलब टेन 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 सब में है, तो वो तो हो गया फिफ्टी, और क्योंकि फोर बाहर बैठे हैं, लूज में है, अलग से बैठे हैं, तो वो क्या हो गया four. So you have to add this one and you are getting fifty four. ऐसे करके अपने बच्चों को समझाया। अब क्या हुआ, उसे इससे ये समझ में आया कि ओ टिकलू ने कितने इजीली काउंट कर लिया है ना। अब आगे मूव करते हैं। अब इवनिंग में क्या हुआ, जब उसने चिकन्स को फिर से काउंट किया तो उसने क्या पाया, उसने ये पाया यहाँ पे कि there are this one baskets of ten chickens. कितने बास्केट थे काउंट करिए, वन टू थ्री फोर, फोर ही बास्केट थे। ओ क्योंकि फोर बास्केट थे, इसका मतलब चिकन्स कितने हो गए यहाँ पे, फोर की वजह से तो हो गए फोर्टी, टेन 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 सब में है, और थ्री देखिए थ्री यहाँ पे लूज है। अब आप बच्चे को ऐसे बताओगे तो देखो प्लस थ्री हो रहा है, तो पूरे चिकन्स हो गए फोर्टी थ्री। अब क्या होगा, फिफ्टी फोर कितने थे, पूरे चिकन्स थे, उसमें से गायब कितने हो गए, कितने गायब हो गए यहाँ पे देखिए फोर्टी थ्री है प्रेजेंट। तो आप, आप क्या करोगे, आप इसमें से माइनस करोगे तो ये पता चलेगा कि कितने चिकन्स ईट हुए हैं किसके द्वारा, फॉक्स ने कितने चिकन खा लिए। अब एक चीज मैंने यहाँ पे ये भी बात सोची कि ये कंसेप्ट यहाँ पे ला तो दिया, लेकिन क्योंकि दो डिजिट नंबर का सब्ट्रैक्शन की बात हो रही है और अभी क्योंकि बच्चों को सब्ट्रैक्शन टू डिजिट्स का नहीं पढ़ाया, आपने खुद देखा होगा जब मैंने चैप्टर लाइन वाइज आपके सामने लाया है तो क्या आपको ये मिला टॉपिक, अभी आपको ये नहीं ना मिला, अभी ये आगे है, क्योंकि काफी लोगों ने मुझसे पूछा भी है कि मैम कैरी वाला एडिशन सब्ट्रैक्शन कैसे पढ़ाएँगे, इसको भी बता दीजिए। तो क्योंकि अभी यहाँ तो है नहीं, बट आप ऑब्जर्व करेंगे क्योंकि ये कैरी वाला नहीं है, ये क्या बोल रहे हैं देखो आपसे कह रहे हैं फिफ्टी फोर, तो बच्चों को आप ऐसे बता सकते हो अभी ऊपर कि आपको बच्चों कैसे लिखना सिखाया है, फिफ्टी प्लस फोर ये सिखाया, और फोर्टी थ्री चिकन्स अभी भी हैं, मतलब फोर्टी प्लस थ्री। अब हम इसको सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो आप ऐसे सोचिए फिफ्टी थे, फिफ्टी मतलब फाइव बास्केट थे, एक बास्केट गायब, तो क्या हो गया स्टूडेंट्स, टेन बास्केट्स गायब हो गए, है ना, सॉरी वन बास्केट गायब होगा तो टेन चिकन गायब हो गए। साथ साथ देखिए फोर में से थ्री माइनस करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा, इसका मतलब इलेवन चिकन लेफ्ट हो, हाँ यहाँ पे खा लिए गए। तो अब थोड़ा ऐसी आपको ये बात बतानी होगी, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आई होप आप मेरी बात समझ रहे होंगे, क्योंकि बच्चे को ना अभी ये वाली चीज नहीं आती है। देखिए ये वाला सब्ट्रैक्शन अभी उसे अच्छे से नहीं आता है, तो इसीलिए ट्राई करिएगा कि आप उसे ये वाला चीज बताइएगा, ठीक है। अभी उसे दो डिजिट का नहीं आता, आपको याद होगा बच्चा अभी फर्स्ट क्लास से सेकंड क्लास में आ रहा है, और फर्स्ट क्लास में उसने, उसने कैसे किया था, सिंगल डिजिट का सब्ट्रैक्शन, ठीक है। तो इसी बेसिस से बताइएगा, काफी इफेक्टिव लगेगा। अब अगर आप demo की बात करते हैं, अगर आपने ये स्टोरी शुरू कर दी, इतने में बता दिया तो एनफ है, काफी अच्छा है। आप ऐसे भी देखिए बता सकते हो, आपको यहाँ तक खुद समझ में आ जाएगा, एग्जामिनर खुद समझ आएँगे आपकी बात कि ओ आपने यहाँ तक काफी अच्छे स्टोरी बताई, बच्चों को समझ में भी आ गया। अब क्या है, how many, uh, how many are these, ये भी आपका स्टोरी है। इसमें क्या बता रहे हैं कि जो भानु है वो जंगल से कुछ यहाँ पे, uh, स्टिक्स कलेक्ट करके लाता है और उसको मार्केट में सेल करता है। तो क्या वो, वो, वो टेन टेन का ना, टेन टेन स्टिक का एक एक बंडल बनाता है। उसने देखिए यहाँ पे बंडल बनाया, अगेन वही सब चीजें, थ्री बंडल से कितने हो गए स्टिक, यहाँ पे देखिए कितने हो गए स्टिक, अब यहाँ पे कह रहा है फोर बंडल्स में कितने हो गए स्टिक। तो आई होप समझ रहे होंगे आप बातों को। अब मैं इसको बहुत ही समझा रही हूँ, ये इंपॉर्टेंट है जो कि ये होता है टीचर्स नोट, इसको ध्यान से ही देखते हैं। Before doing these exercises, ask children to represent number by making bundles of 10 with the help of materials such as sticks or beads. Help them link these concrete objects to written symbols and oral names of the numbers. समझ में आया क्या कह रहे हैं आपसे कि आप बच्चों को इसको सिखाइए, प्रैक्टिकली सिखाइए कि स्टिक्स और बीड से वो कैसे इसको समझ सकते हैं। उनको ऐसा करिए कि वो कंक्रीट ऑब्जेक्ट से बातों को आपके लिंक कर सके और साथ साथ उसके ओरल नेम्स बोल सके। जैसे कि 43 है ना, जब ऐसे, जब बच्चे ऐसे बोलेगा, जब वो नंबर नेम लिखना सीखेगा तब भी आराम से उसे लिख लेगा, है ना। तो उसका नेम्स आपको सिखाना जरूरी है, किसको क्या बोलते हैं, कैसे काउंटिंग करते हैं, टेन टेन बंडल्स पे काउंटिंग करना कितना इजी है, ऐसे ऐसे करके आप उन्हें सिखा सकते हो। फिर आगे मूव करते हैं। अब ये नेक्स्ट स्टोरी आती है जो कि है there is a wedding in Malti house. Malti के घर में एक वेडिंग थी, तो क्या किया, she is making flower garlands. वो क्या कर रही थी, वो फ्लावर के माले बना रही थी। अब क्या हुआ, उसने दस दस फूल यूज किए एक गार्लैंड। देखिए अगेन वही सब बातें, टेन का यूज क्यों गया, आई होप आप समझ रहे होंगे। बच्चे को टेन टेन वाली काउंटिंग सिखानी है, कैसे टेन करके आप लेके काउंट कर सकते हो इजिली। फिर से वही सब बातें हो गई कि एट फ्लावर्स अलग से। अब बताइए यहाँ पे कितने फ्लावर्स है, तो टेन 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 कितने बंडल है, one two three four five five है। तो बच्चे को आप ऐसे सिखा सकते हो कि पहले हम लोग यहाँ पे लेफ्ट में लिखते हैं, या ये सॉरी जो हम लोग राइट में लिखेंगे वो हम लोग क्या लिखेंगे, जो लूज पड़े, लूज कितने पड़े, एट फ्लावर्स, तो आप यहाँ पे लिख दीजिए एट। और कितने टेन टेन के बंडल है, थ्री टू फाइव, फाइव, तो देखिए फिफ्टी एट है। नहीं ऐसे समझ में है तो आप ऐसे बता सकते हो टेन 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 है, तो बच्चे को पांच बार सिखा दीजिए टेन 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 को प्लस करना, ओके। उसके बाद आप उसे बता सकते हो कि ये हो गया फिफ्टी, ठीक है। अब आपको एट और को सम कर देना तो फिफ्टी एट हो जाएगा, ऐसे भी आप बता सकते हैं, ठीक है। चलिए ऐसे देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया है। अब how many garlands of ten flowers okay each you can make for twenty one flowers, ठीक है, कितना आप यहाँ पे बना सकते हो। फिर से वही बात है, एक बनेगा एक बनेगा और यहाँ पे आपका एक सिंगल बचा रह जाएगा। तो, तो मैंने आपको ऐसे रफली बता दिया। अब आगे मूव करते हैं।
अब यहाँ पे फिर से एक स्टोरी है, लीला। ओके, यहाँ पे देखिए मम्मा ने बोला, ठीक है, लीला से क्या कहा कि लीला क्या ये तुम सारे के सारे पेंसिल्स को काउंट कर सकती हो, if you make a good guess, अगर तुमने अच्छे से बताया तो ये सारे पेंसिल्स तुम्हारे। अब लीला देखिए यहाँ पे काउंटिंग का फिर से वही बातें हैं, क्या हो रहा है, टेन टेन के बंडल्स का कंसेप्ट आ रहा है। देखिए काउंट कर लेते हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 बंडल हो रहे हैं टेन टेन के, और देखिए 4 लूज पेंसिल्स ऊपर पड़े हुए, 2 इधर 2 इधर। फिर से वही सब चीजें, how many packets of 10 pencils are there, कितने पैकेट्स है तो काउंट कर लेंगे 6 है, कितने पेंसिल्स आउटसाइड पड़े हुए 4, तो पूरे पेंसिल कितने हो गए 64। ठीक है, अब इसको पढ़ाना आपका बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप किस वे से इन, इन चीजों को सिखा रहे हैं। तो मैंने आपको ये चैप्टर इसीलिए बताया कि आप जान जाइए कि चैप्टर में बात क्या हो रही है, है ना, कोई ऐसे टेंशन नहीं है, बहुत ईजी है। आप देख रहे होंगे अगर आप तीनों में से ना कोई भी एक स्टोरी को चूज कर लीजिए, या जो टीचर्स ने जो एक्टिविटी का एग्जाम्पल दिया गया है आप उसको यूज कर लीजिए। आपका पूरा टारगेट क्या है, बच्चे को ये सिखाना कि टेन टेन की काउंटिंग से वो कैसे एडिशन करेगा, दैट्स इट। ठीक है, अगर आपने सिखा दिया तो बहुत ही अच्छा है, है ना। इसीलिए देखिए कितनी सारी स्टोरीज दी रहती है एनसीईआरटी में। अगर मैं आपको हर एक स्टोरी की हेल्प से, से दूँगी demo तो बहुत टाइम लगेगा। दैट्स वाई जो मुझे अपने सबसे बेस्ट लगता है विद प्लस एक्टिविटी, मैं वही आइडिया आपके लिए उठाती हूँ कि आपको हेल्प मिले। लेकिन आपको एनसीईआरटी देख के जरूर जाना है ताकि आपके माइंड में ना वेराइटी ऑफ आइडियाज खुद ही वहाँ पे आ जाए, है ना। आगे Kanak likes collecting, uh, different kinds of bindi. ये भी देखिए कितना अच्छा एग्जांपल है। क्या है, कनक को डिफरेंट डिफरेंट बिंदी ना कलेक्ट करना काफी पसंद है। तो आपसे पूछ रहे हैं कितने पैकेट्स यहाँ पे, पहले पैकेट बता दिया, कितने बिंदी है, अगेन वही चीजें, कोई लूज बिंदी नहीं पड़ी है, बहुत ईजी है, बच्चा काउंट कर लेगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज ऑब्जर्व करने वाली है, आपको याद होगा जो क्लास, अ, जो क्लास सेकंड का जो पहला चैप्टर था वो क्या था, काउंटिंग इन ग्रुप्स, है ना। आई थिंक सेकंड चैप्टर था, सॉरी सेकंड चैप्टर था। उसमें आपको याद होगा मैंने एक चीज आपको, आपको बताई थी कि ग्रुप्स में कैसे काउंटिंग करते हैं। देखिए ऐसे ऐसे करके, है ना, जैसे ये काउंटिंग कर लिया, पहले जो ऊपर है 3 का ग्रुप बना लिया, फिर देखिए 4, फिर 3, तो यही चीज यहाँ पे लिखी हुई है। देखिए each packet has 3 plus 4 plus 3 bindi. तो आपने क्या किया, आपने बच्चे के साथ साथ ग्रुपिंग भी सिखा दी, यहाँ पे ग्रुपिंग सिखाई, फिर ये भी बता दिया कि ग्रुप कर रहे हो जब आप क्या देख रहे हो, यहाँ भी 10, यहाँ भी 10, यहाँ भी 10, सब में 10 10 है। तो अब आपने क्या कर दिया, काउंटिंग इन टेंस वाला भी बातें सिखा दी। तो क्या आ रहा है, now you have to draw 10 bindis in different way. अब आपको टेन, टेन बिंदी को बनाना है डिफरेंट वे में। जैसे कि आप बच्चे को अलग अलग अरेंजमेंट सिखाएँगे कि मान लीजिए आपने बिंदी ऐसे बना दी, एक यहाँ लगा दिया, दो यहाँ लगा दिया, अब देखो 3 यहाँ लगा दिया और देखो 4 यहाँ लगा दिया। काउंट करिए कितनी बिंदी हो गई, यहाँ 1, यहाँ 2, यहाँ 3, यहाँ 4। सम करते हैं आइए, 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 कितनी हो गई यहाँ पे, 10 बिंदीज हो गई। तो ये भी एक अरेंजमेंट स्टूडेंट्स पॉसिबल हो सकता है। अब क्या होगा, ये सारी एक्टिविटीज कराने वाली है जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर आप बच्चों से बोलिए कि आप ऐसे बिंदीज लेके आइए डिफरेंट डिफरेंट और आप खुद से उससे सेट करिए, तो बच्चे को इससे क्या क्या समझ में आ रहा है, एक तो ग्रुपिंग समझ में आ रहा है, कैसे उन्हें ग्रुपिंग में काउंटिंग करना होता है, कैसे उन्हें ग्रुपिंग में इजीली काउंट करेंगे। अब 1 2 3 4 बिंदी नहीं काउंट कर रहा, वो बच्चा ग्रुप में काउंट कर रहा है क्योंकि उसने ऑलरेडी सेकंड चैप्टर में सीख लिया है ना। फिर आप उसे यहाँ पे सिखा रहे हो ग्रुपिंग एंड टेंस, कैसे आप लाइक काउंटिंग कर रहे हो टेन टेन के ग्रुप्स में पूरे के पूरे बंडल की, जब यहाँ बात हो रही है, है ना, पूरे पूरे पैकेट्स की।
अब आगे मूव करते हैं, देखिए अगेन ये है आपके सामने teachers note, discuss the strategy used by children for guessing. अब आपको क्या करना है, वो आपको अच्छे अच्छे बच्चे को आइडियाज देना है जो बच्चा यहाँ पे अपने से गेस कर सकता है, आप उसको आइडिया दीजिए कैसे कैसे वो अरेंजमेंट कर सकता है। Encourage them to count in tens, फिर से वही बात है, आपको टेंस में उसको, उसको काउंट करने के लिए एनकरेज करिए mostly. Then also make children notice that 10 bindis can be arrange in different pattern. Of course आपने बताइए कि अलग-अलग पैटर्न में अरेंज हो सकता है। यहाँ पे देखिए कितने अच्छे अच्छे से अरेंज है। You may ask children to try different arrangement using 10 bindis which are visually easy to count. Of course ये बहुत ही easy है काउंट करने के लिए और ये बच्चों को घर में इजीली मिल भी जाएगा। तो ऐसी चीजों को आप एक्टिविटी कराइए जो बच्चों को इजीली मिल जाए, है ना। जैसे बीड्स मिल सकती हैं, छोटे-छोटे मोतियां होती हैं, स्टोन्स होते हैं, तो ऐसे ऐसे एग्जाम्पल्स आप उठा सकते हो। सबसे बेस्ट है आपका, हम्म, अगर आप स्टिक्स की बात करिए तो टूथपिक वगैरह का भी आप एग्जाम्पल लेके जब आप demo दोगे तो आप ये भी सारी चीजों को इस्तेमाल कर सकते हो, है ना, कि बच्चों टूथपिक हम ले रहे हैं, टेन टेन के बंडल्स बना रहे हैं, ऐसे कर करके आप एग्जाम्पल दे सकते हो। तो ये सारे बेहतर आइडियाज थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए। टीचर्स नोट आप पढ़ के समझ गए होंगे कि आपका पूरा टारगेट क्या है कि बच्चों को इजिली काउंट करना है टेन टेन के ग्रुप्स में, दैट्स इट। ओके, जब बच्चा काउंट कर लेगा तो वो बड़े से बड़े नंबर को इजिली यहाँ पे समझ लेगा। ओके, सो ये था यहाँ पे, यहाँ पे आप ऐसे बच्चे को सिखा सकते हो। सो आई होप ये आपको chapter प्रॉपरली समझ में आया होगा, इसमें क्या बातें की गई हैं। अब हम नेक्स्ट में बातें करेंगे इसके आगे का, जो कि इसका next chapter, that is chapter number 5, और इसका demo मैं आपको कल प्रोवाइड करूँगी। थोड़ा सा आज मैं तबीयत का इशू है, दैट्स वाई मैं आज नहीं कर रही हूँ, मैं आपको कल काफी प्रोवाइड करा दूँगी, ठीक है। और साथ साथ हम chapter, हम यहाँ पे ना क्लास थर्ड की शुरुआत करेंगे, तभी जो आप सबकी डिमांड है ना वो तभी मैं यहाँ पे टॉपिक्स करा पाऊँगी, क्योंकि वो सारे के सारे मेंशन है क्लास थर्ड में। सो यस, मैं प्लान कर रही हूँ उसी हिसाब से कि मैं क्लास सेकेंड की मैथ्स, क्लास थर्ड की मैथ प्लस ईवीएस क्लास थर्ड की, तो ये सब कुछ मुझे कंटिन्यू कराना है, NCERT plus demo. So I hope आप थोड़ा सा कॉपरेट करेंगे, आपको सारी वीडियोस मिल जाएगा, ठीक है। थोड़ा थोड़ा मेरे साथ कॉपरेट करिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, मैं आपको एक एक करके सारे के सारे प्रोवाइड करूँगी। तब तक मैंने आपको जितना बता रखा है ना, आप उसको लिखिए, समझिए, NCERT की बुक्स देखिए, और साथ साथ भूलिएगा नहीं, लिखते चलिएगा पॉइंट्स को, ठीक है। और ट्राई करिए, प्रैक्टिस करिए demo में भी, तो वो तो सबसे बेस्ट है, क्योंकि वहाँ पे आपको demo देना है, है ना। आप जितना भी लिख लेंगे, प्रेजेंटेशन नहीं हो पाएगा तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। So thank you everyone for watching this one video. We will meet again in the next video. Thank you, bye bye.